Welcome to GMHS study classes. मैं हूँ छवि सोनी और फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 11th commerce के लिए जो सेकेंड टर्म एग्जामिनेशंस आ रही है फरवरी में। तो इसके लिए हम डिस्कस कर रहे हैं सेक्शन सभी सेक्शन में आपको कौन कौन से चैप्टर्स प्रिपेयर करने हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्शन ई एट मार्क्स का होगा, फोर मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, तो वो फोर मार्क्स के क्वेश्चंस किस चैप्टर से आपको करना है। तो इस तरह से मैं पूरा पेपर डिस्कस करने वाली हूँ आपके साथ जो आपकी सेकेंड टर्म एग्ज़ाम आने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का ये वीडियो। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो सेकेंड एग्ज़ाम होने वाली है, सेकेंड टर्म एग्ज़ाम फिफ्टी मार्क्स की रहेगी। टू आवर्स का टाइम आपको अलॉट किया जाएगा। यहाँ पर gseb बोर्ड ने जो ऑफिशियली मॉडल क्वेश्चन पेपर दिया है वो मैं यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ, यानी जो पेपर पैटर्न दिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इस तरफ आप देख सकते हैं पूरी जो आपकी पेपर पैटर्न है as well as chapter wise weightage, यानी आपकी जो सेकेंड टर्म एग्ज़ाम है उसमें वन टू एट चैप्टर्स रखे हैं स्टेटिस्टिक के। तो यहाँ पर आप उनका जो चैप्टर वाइज वेटेज है वो देख सकते हैं। फर्स्ट चैप्टर फोर मार्क्स का होगा, सेकेंड चैप्टर थ्री मार्क्स का, इस तरह से सभी चैप्टर्स के लिए वेटेज दे दिया गया है। अब मैं आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ पेपर का पैटर्न। तो फ्रेंड्स सॉरी कि मैं बहुत टाइम से 11th commerce के लिए कोई कंटेंट नहीं अपलोड कर पाई थी, लेकिन अब से आपकी एग्ज़ाम्स रिलेटेड इस तरह से सारे सब्जेक्ट्स के लिए आपकी सेकेंड टर्म एग्ज़ामिनेशन के लिए जो आपको प्रिपेयर करना है वो सारा कंटेंट अब चैनल पे अपलोड होता रहेगा। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जैसे ही लेटेस्ट वीडियोस अपलोड हो आपको सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं friends section A one to ten M C Qs रहेंगे। अब कौन कौन से चैप्टर्स आपको किस सेक्शन के लिए प्रिपेयर करना है, राइट, वो सब कुछ मैं आपको बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ स्किप मत कीजिए वीडियो को। सेक्शन बी में आप देखेंगे तो वन मार्कर आपको वन लाइनर क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, तो यहाँ पर फाइव क्वेश्चंस होंगे फाइव मार्क्स के। सेक्शन सी जो है वो यहाँ पर टू मार्कर क्वेश्चन रहने वाले हैं। यहाँ पर भी आपको कौन कौन से चैप्टर्स प्रिपेयर करना है ये मैं आगे बताऊंगी। तो sixteen to twenty one questions होंगे। यहाँ पर आपको जनरल ऑप्शन मिल रहा है, यानी सिक्स क्वेश्चंस होंगे, उसमें से आप कोई भी फोर क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो सेक्शन सी आपका होगा एट मार्क्स। सेक्शन डी जो है उसमें भी आपको यहाँ पर फोर क्वेश्चंस दिए गए होंगे, उसमें से कोई भी थ्री आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे। तो यहाँ पर आपको नाइन मार्क्स सेक्शन डी से मिलेंगे। सेक्शन ई जो है यहाँ पर थ्री में से कोई भी दो क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करना है, फोर मार्क का एक क्वेश्चन यानी एट मार्क्स का सेक्शन ई। और सेक्शन एफ में थ्री क्वेश्चंस में से टू क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। फाइव मार्क का क्वेश्चन आंसर्स है, फाइव मार्कर सम्स रहेंगे, सॉरी, तो टेन मार्क्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये है आपकी स्टेटिस्टिक के लिए जो पेपर पैटर्न, राइट। और यहाँ पर अब आपने देख लिया चैप्टर वाइज वेटेज फिफ्टी मार्क्स का। अब, अब मैं आपको यहाँ पर कौन-कौन से चैप्टर्स प्रिपेयर करना है वो एक बार दिखा देती हूँ। सो फ्रेंड्स सेक्शन ए के लिए आपको सभी चैप्टर्स प्रिपेयर करने हैं, क्योंकि टेन एम सी क्यूज़ जो होंगे वो सारे चैप्टर्स से होंगे। वन टू एट आपका फिफ्टी मार्क्स का पेपर रहेगा सेकेंड टर्म एग्ज़ाम के लिए। तो सेक्शन ए में जो एम सी क्यूज़ हैं वो आपको सभी चैप्टर में आपके टेक्स्ट बुक में जैसे दिए गए हैं उस टाइप के एम सी क्यूज़ की आपको प्रैक्टिस कर लेनी है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर सेक्शन बी में वन लाइनर क्वेश्चन आंसर्स आएंगे फाइव। तो यहाँ पर कहना मुश्किल है कि कौन से फाइव चैप्टर्स होंगे जिसमें से वन लाइनर क्वेश्चन आंसर्स आएंगे, इसलिए आपको उसके लिए भी सारे के सारे चैप्टर्स जो हैं वो एक बार देख लेना है। तो उसके लिए भी आप सेक्शन बी के लिए सभी चैप्टर्स को रेफ़र कीजिएगा। सेक्शन सी एट मार्क्स का रहेगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको फोर क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। टोटल आपको दिए गए होंगे सिक्स क्वेश्चंस, उसमें से आप कितने अटैम्प्ट करेंगे, फोर, राइट। तो दो मार्क का यहाँ पर एक क्वेश्चन आने वाला है, टू मार्क्स ईच क्वेश्चंस होंगे। चैप्टर्स आप देख लीजिए one five six seven eight, ये फाइव चैप्टर्स हैं, इसमें से सिक्स क्वेश्चंस होंगे और आपको अटेम्प्ट करना है फोर। तो आप कोई भी फोर चैप्टर एकदम पूरे पूरे अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ताकि आप सिक्स में से फोर चैप्टर्स अच्छे से प्रिपेयर करेंगे तो आप अच्छे से सेक्शन ही पूरा अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। तो मेनली फोर चैप्टर पे फोकस रखिएगा, लेकिन एक चैप्टर ऑप्शन में रखिएगा सेक्शन सी के लिए कि आपको कहीं पे डिफ़िकल्टीज ना रहे। तो फ्रेंड्स सेक्शन सी में किस टाइप के सम्स आते हैं, तो इन चैप्टर्स का टेक्स्ट बुक में जो लास्ट में एक्सरसाइज पार्ट होता है, जैसे एक्सरसाइज वन देखेंगे आप टेक्स्ट बुक की, तो उस एक्सरसाइज वन में जो सेक्शन सी के जितने भी सम्स हैं उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए, उस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, राइट। तो मैंने आपको हिंट दे दिया कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो आप वैसे सम्स की प्रैक्टिस कर लीजिए। सेक्शन डी नाइन मार्क्स का होगा, यहाँ पर थ्री आउट ऑफ फोर, यानी आपको चार क्वेश्चन दिए गए होंगे, उसमें से थ्री क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का होगा। अब चार जो क्वेश्चंस होंगे वो इन फोर चैप्टर्स में से होंगे, लेकिन आपको अटेम्प्ट करना है कोई भी तीन, तो आप कोई भी तीन चैप्टर्स अच्छे से प्रिपेयर करके रखिए। और सेक्शन डी में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो आप इन चैप्टर्स का जो सेक्शन डी वाला पार्ट है, जैसे चैप्टर टू है तो एक्सरसाइज टू ओपन कीजिए, टेक्स्ट बुक के पीछे आपको दी गई होती है।
हर चैप्टर में एंड में दी होती है एक्सरसाइज। वैसे एक्सरसाइज टू ओपन कर लीजिए, उसका सेक्शन डी जो है उसको चेकआउट कीजिए, उसमें जैसे टाइप के सम्स हैं वैसे प्रिपेयर कर लीजिए। फिर ऐसे ही एक्सरसाइज फोर ओपन कीजिए, उसमें सेक्शन डी पे जाइए, उसमें जैसे टाइप के सम्स हैं वो सारे प्रिपेयर कर लीजिए। तो वैसे ही टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो मैंने आपकी इतनी हेल्प कर दी, अब प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, राइट। तो ऐसे वीडियोज़ मैं सारे सब्जेक्ट्स के लिए अपलोड कर दूँगी, आपकी सेकेंड एग्ज़ाम के लिए भी और फाइनल एग्ज़ाम्स के लिए भी। मॉडल क्वेश्चन पेपर भी आपको प्रोवाइड करवा दूँगी फाइनल एग्ज़ाम का, और उसके लिए भी इस तरह से स्ट्रेटेजी पूरी डिस्कस कर लेंगे हम। सो फ्रेंड्स, चलते हैं अब सेक्शन ई की तरफ। तो यहाँ पर एट मार्क्स का सेक्शन रहेगा। यहाँ पर आपको थ्री क्वेश्चंस दिए गए होंगे, लेकिन अटेम्प्ट करना है टू। फोर मार्क्स का एक है, यानी आप दो अटेम्प्ट करेंगे तो आपको एट मार्क्स मिल जाएंगे, एक क्वेश्चन के फोर मार्क्स मिलेंगे। अब यहाँ पर ये जो तीन क्वेश्चंस आपको दिए गए होंगे वो सिक्स और एट चैप्टर से होंगे, लेकिन उन तीनों में से आप जो भी अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं वैसे सिर्फ दो क्वेश्चंस आपको लिखने हैं, तो एक आप ऑप्शन में निकाल सकते हैं। लेकिन इन दोनों में से हम ये नहीं बता सकते कि कौन से चैप्टर के दो क्वेश्चन आएंगे, तो आपको ये दोनों ही चैप्टर्स प्रिपेयर करना है सेक्शन ई के लिए, राइट। क्योंकि हमें ये नहीं पता कि सिर्फ सिक्स चैप्टर के दो क्वेश्चन होंगे, एट चैप्टर के दो होंगे या सिक्स का वन होगा, तो इस तरह से यहाँ पर कुछ भी नहीं बोल सकते हैं। तो आपको दोनों ही चैप्टर्स प्रिपेयर करने हैं, तो उसमें से आप क्वेश्चंस अच्छे से लिख पाएंगे। फोर मार्क का क्वेश्चन होगा, तो सेक्शन ई के लिए आप इन दोनों चैप्टर्स के टेक्स्ट बुक में जो सेक्शन ई दिए गए हैं, एक्सरसाइज सिक्स का सेक्शन ई और एक्सरसाइज एट का सेक्शन ई, वो सारे सम्स कर लीजिए। तो वैसे ही टाइप के सम्स और टेक्स्ट बुक के वैसे टाइप के इलस्ट्रेशंस प्रिपेयर कर लीजिएगा। अब चलते हैं friends last section F, ten marks का होगा। इसमें थ्री क्वेश्चंस दिए गए होंगे जिसमें से आपको टू अटेम्प्ट करने हैं, राइट। तीन में से कोई भी दो अटेम्प्ट कीजिए, एक फाइव मार्क का होगा तो आपका टेन मार्क्स यहाँ पर सेक्शन एफ का कंप्लीट हो जाएगा। दो चैप्टर्स हैं आपके थ्री एंड फाइव, तो थ्री एंड फाइव में से लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे। स्क्यूनेस वाला चैप्टर है और मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, तो इसमें से लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे। तो इन दोनों चैप्टर के जो सेक्शन एफ हैं, एक्सरसाइज थ्री का सेक्शन एफ और एक्सरसाइज फाइव का सेक्शन एफ टेक्स्ट बुक का, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिए और वैसे टाइप के इलस्ट्रेशंस प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आप अच्छे से इसके लिए प्रिपेयर्ड रहें। सो फ्रेंड्स, अब मैंने आपको पूरी पेपर पैटर्न आपकी सेकेंड टर्म एग्ज़ाम की chapters, chapter wise weightage, strategy सब कुछ आपके साथ डिस्कस कर लिया है। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा है, ताकि मैं ऐसे ही वीडियोस चैनल पर अपलोड करती रहूँ। और, और कौन से सब्जेक्ट्स आपको पहले चाहिए, उनके लिए स्ट्रैटेजी चाहिए, तो वो भी comment सेक्शन में comment कीजिएगा। और इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए अब मैं नई प्लेलिस्ट बना रही हूँ जिसमें इस टाइप की सारी ब्लूप्रिंट्स अपलोड करती रहूँगी, तो आप वो प्लेलिस्ट भी ज़रूर चेक कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.